हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज सुबह की 16 बड़ी खबरें, 16 बड़ी अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर यहां पर आ चुका हूं। तो दोस्तों आज है 5 दिसंबर 2020। आज की ये बड़ी अपडेट्स यहाँ पर रहने वाली हैं। शेड्यूल तय इस दिन से होंगी HPU की ये परीक्षाएं। अब इनके एग्जामिनेशन फॉर्म भरना हुए शुरू, विवाह और अन्य कार्यक्रमों के लिए अब ऑनलाइन आवेदन, इन सभी का काउंसलिंग शेड्यूल दोस्तों तय हो चुका है। तो यहाँ पर आपको वीडियो में पूरी जानकारी देखने के लिए मिल जाएगी। इन सभी को झटका, अब 1000 पद नहीं भरे जाएंगे। नौकरी पाने का अवसर यहाँ करें आवेदन। दोस्तों यहाँ पे कुछ वैकेंसीज भी निकली हुई हैं तो उसके बारे में आपको यहाँ पे बताऊंगा इस वीडियो में, तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, ठीक है, तभी आपको पता चल पाएगा। अगर स्किप स्किप करोगे तो हो सकता है कि बीच में से कोई इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपसे छूट जाए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहली अपडेट से। ये रही पंद्रह मौतें, एसडीएम समेत 805 पॉजिटिव। तो यहाँ पर दोस्तों हिमाचल में शुक्रवार को कोरोना से 15 और लोगों की मौत हो गई है। एसडीएम मंडी सदर, डीएसपी और आदिवासी अभियंता समेत 805 लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। तो हम यहाँ पे देखते हैं कहाँ पे कितने केसेज आए हैं। तो शिमला ज़िले में 235, मंडी में 109, कांगड़ा में एक बिलासपुर में 45, चंबा में इकतालीस, कुल्लू में पचपन, सोलन में पचहत्तर, हमीरपुर में सत्ताईस, ऊना में चौंतीस, किन्नौर में पंद्रह, सिरमौर में तेरह और लाहौल स्पीति में नौ कोरोना के मामले सामने आए हैं। मंडी जिले में एसडीएम सदर, डीएसपी व अधिशासी अभियंता के कोरोना टेस्ट की पॉजिटिव रिपोर्ट यहाँ पे आई है। कुल संक्रमितों का आंकड़ा दोस्तों यहाँ पर जो है तिरतालीस हज़ार पाँच सौ पहुँच गया है। इसके अलावा बात करें एक्टिव केसेस तो 8,300 एक्टिव केसेस हैं और चौंतीस हज़ार चार सौ अट्ठावन मरीज ठीक हो चुके हैं। छः सौ अट्ठानवे संक्रमितों की अब तक मौत हो चुकी है। तो कोरोना की चपेट में अब तक आए एक हज़ार चार सौ अड़सठ पुलिस कर्मचारी। तो ये कुछ दोस्तों कोरोना की अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट। तो दोस्तों पहले आपको जो न्यूज़पेपर में आई थी वो बताया है, अभी ये ये है जो है ये ये जो आपको मैं बता रहा हूँ ये है ऑफिशियल, ठीक है। तो हिमाचल में आठ सौ तीन मतलब ऑफिशियल ये डेटा है यहाँ पे, ठीक है। 803 केसेज आए हैं। शिमला में सबसे अधिक 235 केस, कांगड़ा में एक सौ सैंतालीस, मंडी में 110, बिलासपुर में 70, कुल्लू में 55 और चंबा में 41 केस। 13 लोगों ने तोड़ा दम, मृतकों की संख्या हुई छः सौ अट्ठानवे, कुल संक्रमितों का आंकड़ा पहुंचा तिरतालीस हज़ार पाँच सौ और 8,300 एक्टिव केस हैं। आज 578 ठीक हुए हैं और चौंतीस हज़ार आठ सौ अट्ठावन मरीज ठीक हुए हैं कुल मिलाकर अभी तक के। इसके अलावा दोस्तों आप जो है मेरे Telegram चैनल के ऊपर विजिट कर सकते हो। दिन में तीन बार ये अपडेट आती है कोरोना की, सभी की सभी अपडेट्स आपको वहां पर मिल जाएगी। इसके अलावा जितने भी पीडीएफ नोटिफिकेशन मैं अपलोड करता हूं वीडियो में, वो भी आपको मेरे Telegram चैनल के ऊपर मिल जाएंगे। Telegram चैनल का नाम है Bharatupdates. इसके अलावा आप मुझे ट्विटर के ऊपर भी फॉलो कर सकते हो, आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर अभी तक आपने दूसरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरा ब्लॉग वाला चैनल, तो उसे भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो। ऊपर मैं आपको I card में लिंक दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन में भी आपको इसका लिंक मिल जाएगा और I card भी चेक कर लेना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, विवाह और अन्य कार्यक्रमों के लिए अब ऑनलाइन आवेदन। तो कोविड पास की तरह ही सरकार के पोर्टल पर करना होगा आवेदन। तो प्रदेश भर में जो है शादी, मुंडन, धाम, सांस्कृतिक, धार्मिक और अन्य कार्यक्रमों सहित सभी कार्य आयोजनों की मंजूरी के लिए अब ऑनलाइन आवेदन करना पड़ेगा। और सरकार ने इसके लिए कोविड पास की तरह ही पोर्टल जारी किया है। इसका नाम है covid dot H P dot G O V dot in. यहाँ पर जो है आपको आवेदन करना है। अगर आपके घर में कोई फंक्शन है या कोई कार्यक्रम है, धार्मिक है, धाम है, कुछ मुंडन है, शादी है किसी की, ठीक है, तो उसके लिए आपको ये अप्लाई करना है। कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल का पालन कर लोग कार्यक्रम करवा सकते हैं। पोर्टल पर संबंधित व्यक्ति को नाम, अपना पता, कार्यक्रम संबंधी जानकारी, बुलावा पत्र या कार्ड अपलोड करना पड़ेगा। इसके बाद रजिस्ट्रेशन हो जाएगी, इसकी एसडीएम से अनुमति मिलेगी और कार्यक्रम के चक्कर काटने से भी छुटकारा, कार्यालय के चक्कर काटने से भी छुटकारा मिलेगा। तो और यहाँ पे एक और यहाँ पे बात कही गई है दोस्तों कि विवाह आदि के लिए जिला प्रशासन डीजे की अनुमति नहीं दे रहा है। तो यहाँ पे डीजे अलाउड अभी नहीं है और कार्यक्रम में 50 लोग ही शामिल हो सकते हैं। प्रोटोकॉल को अगर फॉलो ना किया गया तो यहाँ पर कार्रवाई भी हो सकती है। तो ध्यान रखना दोस्तों इस बात का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। कुछ हफ्तों में आएगा टीका, सबसे पहले स्वास्थ्य कर्मियों और बुजुर्गों को लगेगा। कोरोना सर्वदलीय बैठक में बोले प्रधानमंत्री मोदी, नहीं करना पड़ेगा इंतजार, वैज्ञानिकों की मंजूरी मिलते ही शुरू हो जाएगा टीकाकरण। पूरी दुनिया की नज़रें भारत पर, दवा आने की उम्मीद भी बढ़ी। तो ये कुछ यहाँ पे अपडेट है दोस्तों। और ब्रिटेन में 8 दिसंबर से लगेगा टीका, तो एक अच्छी खबर है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। अभी ये रही, सूबे में आज सभी सरकारी दफ्तर बंद, वर्क फ्रॉम होम होगा। कोरोना के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए जो है दोस्तों, शनिवार को प्रदेश के सभी सरकारी कार्यालय बंद रहेंगे। कार्यालयों को शनिवार को घर से ही काम करने के निर्देश दिए गए हैं। साथ ही उन्हें मुख्यालय ना छोड़ने को भी कहा गया है। तो ये भी दोस्तों एक इम्पोर्टेंट अपडेट है, ठीक है, तो ये आप देख लेना। चलिए नेक्स्ट अपडेट, दुकानों के आगे फिर से लगे गोले, बिना मास्क नहीं मिलेगा सामान। तो बढ़ते मामलों और लापरवाह लोगों को सबक सिखाने के लिए पुलिस ने कसी कमर, अवहेलना पर कार्रवाई। तो आपने न्यूज़ में मैं भी आ रहा होगा, देखा होगा आपने, शायद शिमला की वो न्यूज़ थी कि उन्होंने पहले तो फॉलो किया बट बाद में फॉलो नहीं किया, उनको फिर जेल होगी और जुर्माना भी लगेगा, आठ हज़ार रुपये यहाँ पे जुर्माना लिखा गया था, ठीक है। ज्वालामुखी कोविड टेस्ट करवाएं, दुकानदार मास्क और ग्लव्स पहने। तो इन्होंने यहाँ पे हिदायत दी है जो डीएसपी हैं वहाँ के, यहाँ के ज्वाला जी के। और गगल और लंबा गांव पुलिस ने दुकानदारों को किया जागरूक। तो दोस्तों फिर से रिक्वेस्ट है कि आप कहीं भी जाओ, फेस मास्क लगा के जाओ, हैंड सैनिटाइज़र लगा के जाओ। ये थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी बातें होती हैं, अगर हम इनका ख्याल नहीं रखेंगे तो फिर दिक्कत क्रिएट हो जाएगी, प्रॉब्लम क्रिएट यहाँ पे हो जाएगी अगर हम ही इनका ख्याल नहीं रखेंगे। क्योंकि आपको पता है सब जगह अगर आप कहीं एग्ज़ाम देने भी जाओगे तो वहाँ पे कोई दरवाजे से के साथ टच हो रहा है, कोई डेस्क के साथ टच हो रहा है, चाहे वो थोड़ा सा ही क्यों ना हो, बट हो तो रहा है ना वो। और उस उसके बाद फिर हो सकता है कि आपका एग्ज़ाम हो, वो बंदा पॉजिटिव होगा होगा हो शायद, और उसके बाद आपका एग्ज़ाम हो और आपने अगर हैंड सैनिटाइज़र नहीं लगाया होगा तो फिर आप भी पॉजिटिव हो सकते हो फिर, ठीक है। तो इन छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखना है। बस में चढ़ने से पहले आपको हैंडल खोलना पड़ता है ना, बारी खोलनी पड़ती है, दरवाज़ा खोलना पड़ता है, तो उसको भी ध्यान से, मतलब उसके पहले आप हैंड सैनिटाइज़र लगाओ फिर उसको खोलो, ठीक है। तो इन चीज़ों का आपका ध्यान रखना है खुद। सीट पकड़ के बैठना पड़ता है फिर बस में, तो उस, उसका भी ध्यान रखो कि ऐसे मत बैठो, हैंड सैनिटाइज़र लगाओ तभी उस सीट को पकड़ो, आगे से पकड़ना पड़ता है ना कभी कभी। तो ये कुछ दोस्तों नॉर्मल सी चीज़ें होती हैं जिनका हम ख्याल नहीं रखते हैं, बट यही अगर हम ख्याल रखेंगे तो हम सेफ रह पाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, कोविड नियम तोड़ने में ऊना के लोग सबसे आगे, अब तक आठ हज़ार से ज़्यादा पुलिस लोगों के पुलिस एक्ट में चालान। अब तक किस जिले में कितने हुए चालान ये भी यहाँ पे देख सकते हो, सबसे ज़्यादा यहाँ पर ऊना में चालान हुए हैं। चलिए नेक्स्ट अपडेट दोस्तों देख लेते हैं, ये रही, कोरोना काल में प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग ने मैं नए सदस्यों को दे दी नियुक्ति। मई 2017 से आयोग में खत्म हो चुकी है भर्तियों में साक्षात्कार की प्रक्रिया। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है पूरा, आप देख लेना यहाँ पे। अगर मैं यहाँ पे बताऊँगा तो फिर लंबी हो जाएगी बहुत ज़्यादा वीडियो, ठीक है। तो ये है, बता देता हूँ, सरकार ने लोक निर्माण विभाग शिमला से engineer in chief N E N C पद से सेवानिवृत्त रणबीर पाल वर्मा को सदस्य के पद पर नियुक्त किया है। तो ये कुछ ये अपडेट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट। तो दोस्तों ये वैकेंसी निकली हुई है, लास्ट डेट है आपकी 20 दिसंबर, ठीक है। ये आपको पता ही होगा एच पी एस एस सी में, तो देख लेना, बहुत सारी वैकेंसीज हैं, दो सौ नब्बे पोस्टें हैं, अठारह से पैंतालीस साल इसके लिए एज रखी गई है, एज लिमिट रखी गई है। W W W dot H P triple S B dot H P dot G B dot in से जो है आप अप्लाई कर सकते हो। दसवीं बारहवीं उत्तीर्ण हो, होने चाहिए आप, ठीक है। बहुत सारी वैकेंसीज हैं, अलग अलग क्वालिफिकेशन है सभी के लिए, तो आप पूरा देख लेना यहाँ पे नोटिफिकेशन, ओके। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, कला और शारीरिक शारीरिक शिक्षकों के एक हज़ार पद नहीं भरेगा विभाग। तो प्रदेश के सरकारी स्कूलों में कला और शारीरिक शिक्षकों के एक हज़ार पद भरने पर वित्त विभाग ने आपत्ति दर्ज कराई है। विभाग ने आरटीआई नियमों का हवाला देते हुए सौ बच्चों से कम संख्या वाले स्कूलों में पद भरने से मना कर दिया है। तो ये एक अपडेट है दोस्तों यहाँ पे। और सौ से कम विद्यार्थी संख्या वाले स्कूलों में पद भरने से वित्त विभाग का इनकार, I T R T E R T E नियमों का हवाला दिया। तो ये कुछ यहाँ पे अपडेट है और ये भी वैकेंसी नहीं भरी भरी जाएंगी, ठीक है। तो उन्होंने बताया कि कला अध्यापक के एक हज़ार पाँच सौ चौंसठ पद तथा शारीरिक शिक्षकों के एक हज़ार छः सौ तिरासी पद यहाँ पे खाली हैं। चलिए नेक्स्ट अपडेट दोस्तों देख लेते हैं, और ये आप पूरा देखना चाहते हो तो पूरा मैं थोड़ा सा आपको बता ही देता हूँ यहाँ पे, ये देख लो, ठीक है। ये कुछ इस तरह से है, ओके। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही दोस्तों, नर्सरी टीचर ट्रेनिंग वाले भी अब बन सकेंगे शिक्षक। प्री प्राइमरी कहाँ गया, हाँ, तो प्री प्राइमरी स्कूलों में नियुक्ति देने को भर्ती और पदोन्नति नियम बनाने का शुरू हुआ काम। तो डीएलएड और अर्ली चाइल्डहुड केयर कोर्स करने वाले नए नियमों में शामिल किए जाएंगे। तो ये कुछ यहाँ पे अपडेट है। हिमाचल के तीन हज़ार आठ सौ चालीस स्कूलों में अभी चल रही है नर्सरी और केजी की प्री प्राइमरी कक्षाएं। बीडीएस की परीक्षाएं जनवरी में लेगा दोस्तों HPU, ठीक है। तो इसके लिए भी आप देख लेना। और विश्वविद्यालय जो है, और ये भी आपको बता दिया अभी मैंने, ठीक है। तो बीडीएस की परीक्षाएं जो है दोस्तों जनवरी में लेगा HPU, तो उसके लिए एग्जामिनेशन फॉर्म भरने की जो है भरना स्टार्ट हो चुके हैं। सत्रह दिसंबर इसकी लास्ट डेट दोस्तों बताई गई है, तो आप देख लेना। कल शायद मैंने ये नोटिफिकेशन अपलोड भी कर दिया है, वीडियो अपलोड की है, नोटिफिकेशन भी मेरे Telegram चैनल के ऊपर आपको मिल जाएगा, तो आप ध्यान से देख लेना, ठीक है। और ये कुछ यहाँ पे अपडेट्स हैं। चलिए अभी नेक्स्ट अपडेट आपको बता देता हूँ, ठीक। चलिए, तकनीशियन इलेक्ट्रिकल की मूल्यांकन परीक्षा 16 दिसंबर को होगी। ये है दोस्तों एच पी एस एस सी यानी कि हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर की तरफ से सात सौ इकहत्तर पोस्ट कोड है तकनीशियन टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल के चार पदों को भरने के लिए परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया है। तो अभी ये रोल नंबर है यहाँ पे और इनका मूल्यांकन होगा, इवैल्यूएशन होगी, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, एन आई ओ एस परीक्षाओं को दस दस तक जमा करवाएं फीस। तो यह है राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान एन आई ओ एस की माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक कक्षाओं की परीक्षाएं जनवरी फरवरी में होंगी, ठीक है। तो इसके लिए पंद्रह दिसंबर तक सौ रुपये प्रति विषय विलंब शुल्क और दस दिसंबर तक बिना विलंब शुल्क आप जमा करवा सकते हैं फीस, और इक्कीस दिसंबर तक पंद्रह सौ रुपये समेकित विलंब शुल्क के फीस जमा करवानी होगी। परीक्षा फीस केवल ऑनलाइन माध्यम से ही ली जाएगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट अपडेट ये रही, M B B S B D S के दूसरे दौर की काउंसलिंग का शेड्यूल जारी। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट अपडेट है दोस्तों। छः से बारह दिसंबर तक पोर्टल के माध्यम से जो है काउंसलिंग को आवेदन किया जा सकेगा। तेरह दिसंबर को आवेदन फॉर्म में करेक्शन का समय दिया जाएगा और अठारह दिसंबर को दूसरे दौर की काउंसलिंग ऑनलाइन काउंसलिंग के बाद सीट आवंटन सूची जारी कर दी जाएगी, ठीक है। और बाईस दिसंबर को आवंटित किए गए कॉलेज में ज्वाइनिंग का समय दिया जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। तो आईटीआई की खाली सीटों के लिए सात से फिर काउंसलिंग, तो खाली सीट भरने के लिए 19 दिसंबर तक होगी काउंसलिंग। तो औद्योगिक परीक्षण संस्थानों में रिक्त चले पदों को भरने के लिए सात से 19 दिसंबर तक जो है स्पॉट राउंड शुरू किया जाएगा। इस दौरान नए तथा पुराने अभ्यर्थी आवेदन कर सीट प्राप्त कर सकते हैं। आवेदन प्राप्त होने के बाद संस्थान रोजाना मेरिट लिस्ट तैयार करेंगे और इसी के आधार पर संस्थान में रिक्त पड़ी सीटों पर पात्र अभ्यर्थियों को प्रवेश देंगे। एम फिल एल एल एम के लिए भी दोस्तों अठारह नवंबर तक जो है एग्जामिनेशन फॉर्म भरना स्टार्ट हो, हो चुके हैं और अठारह दिसंबर तक जो है आप अपने एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। और ये यहाँ पे कुछ कोर्सेज लिखे हुए हैं, एम एल एल एम है, M Phil, P G diploma in clinical psychology की रेगुलर, ठीक है। इसके लिए मैं दोस्तों स्पेशल वीडियो कल बना चुका हूँ, तो वो आप देख लेना, ठीक है। और ये भी इंपॉर्टेंट है और हो सकता है कि UG, under graduate, BA, BSc, BCom और पीजी वालों के भी एग्जामिनेशन फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएं। जैसे ही कोई अपडेट आती है मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, ये रही शेड्यूल तय पंद्रह दिसंबर से होगी नर्सिंग की परीक्षा। तो इसकी भी डेट दोस्तों डेट शीट मैं कल अपलोड कर चुका हूँ वेबसाइट के ऊपर, तो पंद्रह दिसंबर से ये एग्ज़ाम शुरू हैं, ठीक है। और जूनियर टीममेट हेल्पर पदों के लिए दस्तावेज जांचने को बनी कमेटियाँ, तो ये आप देख लेना, ठीक है। नर्सिंग वालों के लिए अपडेट है, BSc nursing, MSc nursing, post basic BSc nursing के लिए उनके एग्जाम होने वाले हैं अभी दिसंबर में। और दोस्तों ये थी कुछ आज की सोलह बड़ी अपडेट्स। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.